हलो एवरिवान, वेलकम टू माई यूट्यूब चानल बिंग का बेस्ट टीचर, आज की इस वीडियो में हम नाशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 को डिसकास करेंगे, बहुत ही अच्छी पॉलिसी, देखे इतने सालों के बाद कुछ एजुकेशन पॉलिसी में चेंज आया है, ल है, और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले, जो चानल पे न्यू है, उन सभी को मैं कहना चाहूंगी, कि आप चानल को सस्क्राइब कर दें, ताकि लेटेस्ट इंफॉर्मेशन अपडेट्स आपको मिलती रहें, न्यू नाशनल एजुकेशनल पॉलिसी 2020, देखे हाइलाइ अब वहाँ पे बच्चा स्कूल में एड्मिशन ले पाएगा तीन साल की उम्र से, जिसको आंगनवाडी एजुकेशन या प्री स्कूल एजुकेशन भी हम बोलते हैं, देन ब्रीफ में डिस्कास करेंगे, हम हर एक पॉइंट को हाइलाइट्स देख लेते हैं पहले, देन mission of foundation, literacy and numeracy, then 5 plus 3 plus 3 plus 4, curricular and pedagogical structure, देखे, पहले structure था 10 plus 2 का, जो अब हो गया है, 5 plus 3 plus 3 plus 4, and curriculum to integrate 21st century skills, देखे, सभी देशों के साथ चलने के लिए, it is very important कि हमारी country भी 21 सदी के लिए, जिन skills की ज़रत है, वो बच्चों को बिलकुल उनमें develop किये जाए, then mathematical thinking and scientific temper, जो की बहुत important है, उनको भी बच्चों के अंदर develop किया जा सके, no rigid separation between arts and science, between curricular and extracurricular activities and vocational and academic streams, देखे, कुछ भेदभाव सा पहले होता था, जो की था कि arts और science के बच्चों में जो भेदभाव समझा जाता था, एक ideological thinking हमारी बन गई थी, कि arts का है तो अच्छा नहीं पढ़ता होगा, और science का बच्चा है तो बहुत superior होगा, तो वो जो thinking है, वो हटानी है, वो separation जो gap in streams के बीच में, या co-curricular और curricular के बीच में बन गया है, तो बड़ा ही अच्छा फैसला है, ये new educational policy के द्वारा, next यहाँ पे highlight है, education of gifted children, देखिए, special बच्चों के लिए, and gifted बच्चों के लिए, जो extra superior होते हैं, उनको हमेशा एक तरह से class में lag behind हो जाते थे, वो सही gifted बच्चों का teachers यूज नहीं कर पाते थे, education system यूज नहीं कर तो it is very important कि उनका सही रूप से इस्तमाल हो सके, तो उसके लिए भी कई सारी चीजें इस policy में डाली गई है, next is gender inclusion fund, then kg bvps, up to grade 12, then reduction in the curriculum to core concept, जो की जादक तर foreign universities में देखा गया है, next is vocational integration from class 6th onward, this is very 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 beautiful point, अब जो vocational course होंगे, जो सिर्फ 11-12 से basically start होते थे, वो 6th class से बच्चों को विवसाई की सिक्षा, जिस भी विवसाई में वो interested है, वो दी जाएगी, so it is very important, बच्चों को बहुत help करेगा future में, jobs पाने में, या कोई business start करने में, it is going to help a lot, so ये थे highlights हर एक पॉइंट को अब करे and this video is really, really, really going to be amazing, so 5 plus 3 plus 3 plus 4 curriculum to replace 10 plus 2 system, देखिये, दसवी और बारवी का system जो चला आ रहा था 10 plus 2 का, वो अब replace होगा 5 plus 3 plus 3 plus 4 curriculum से, क्या है ये formula, क्या है ये system जो नया आया है, देख लेते हैं, देखिये, पहले 5 साल की education, जो first 5 है, वो रहेगी 3 years आंगनवाडी, preschool या बालवाटी का, या play school भी हम बोल सकते हैं उसको, वो education, जिसमें बच्चा 3rd, 3 साल की I.U. से admission ले पाएगा, 3 साल का बच्चा हुआ, तब admission आंगनवाडी में ले सकता है, और 6 साल तक वहाँ पे education लेगा, उसके बाद 2 साल की education होगी, उसकी class 1 and 2 की, जिसमें बच्चा 6 से 8 साल का होगा, तो foundational stage इसको बुला गया है, मतलब foundational stage में total 5 साल की बच्चे की education, जो की 3 से 8 साल तक रहेगी, next is preparatory, अब देखिए next stage, अब बच्चे ने second class तक education ले ली, उसके बाद 3 साल की education और वो रहेगी class 3 to 5 तक, अब इसमें बच्चा जो है, वो 8 से 11 साल तक का बच्चा रहेगा, 3 साल का ये education रहेगी, preparatory education, then बच्चा जाएगा middle school में, वो भी 3 साल की education, from class 6 to 8, जिसमें बच्चे की age होगी, 11 to 14, then middle school के बाद secondary education बच्चा लेगा, 4 years की, जो रहेगी class 9 to 12, from age 14 to 18, इसमें बहुत changes आए हैं, जैसा की पहले 9 और 10 में basic subjects होते थे और बच्चे 11 में अपने हिसाब से, arts, commerce और biology या engineering जिसको हम medical, non-medical बोलते हैं, उस हसाब से science में, arts में, commerce में admissions लेते थे, तो अब वो चीज 9 से हो जाएगी और ज़रूरी नहीं, arts, science और ऐसे ही admission आपको particularly लेना है, देखिए, बहुत important point ही, foreign universities का funda है, जो यहाँ पे हमारे यहाँ भी अब लागू हो जाएगा, बहुत जल सिस्टम में आ जाएगा, वो है कि आप अपनी पसंद के subjects choose कर सकते हो, बच्चा जो है, वो अपनी पसंद के subjects choose कर सकता है, अगर उसको biology के साथ history पढ़नी है, तो वो free है, वो biology के साथ history पढ़ सकता है, अपनी पसंद के subjects choose कर सकता है, and this is the favorite thing which I have liked in this curriculum, सबसे अच्छी चीज मुझे यह लगी है, this is one of my favorite, आगे बात कर लेते हैं, Big changes in school education, first is board exams will be low stakes, and test actual knowledge instead of road learning, देखिए रटा therapy जो है, रटने पे बिल्कुल जोर नहीं दिया जाएगा, board exams कुछ इस तरह से बनेंगे, या जो भी evaluation का तरीका रहेगा, वो बच्चों को कितनी knowledge है, वो test करेगा, ना कि बच्चे ने कितना तोते की तरह रट लिया है, लिख दिया है, वो अब नहीं चलने वाला है, और बहुत बच्चे ऐसे ही करते थे, road learning पे ध्यान देते थे, और देखिए ये बहुत बड़ा एक फैसला है, अब देखिए कैसे इसको खतम किया जाएगा, road learning की जगा, बच्चों की actual knowledge कैसे test की जाएगी, तो ये देखना रहेगा, so let's wait and watch for that, क्या government new policies के लिए लेकर आएगी, mother tongue to be the medium instruction till 5th grade, देखिए बच्चे को regional language में या mother tongue में पढ़ाया जाएगा, पाँच भी कक्षा तक और उस हिसाब का, जो देखिए material होगा, text book हो गई या कोई videos हो गई, जो भी educational support aids होंगे, वो भी उस language में construct किये जाएगे, report cards will be comprehensive reports on skills and capabilities, अब बच्चे की skills और capabilities को भी report card में include किया जाएगा, report card का भी pattern change होगा, all separation between vocational and academic and curricular and extracurricular will be removed, अब देखिए भेदभाव जो था, भेदभाव नहीं बोलेंगे तो एक separation था, वो कही ना कही एक stereotype जो हमारी सोच थी, कि बच्चा खेल कूद में है, तो पढ़ने में अच्छा नहीं होगा, या बच्चा पढ़ने में अच्छा है, तो फिर खेल कूद के क्या करेगा, तो ये एक thinking बन गई थी, तो उसको भी change करना है, उसका भी separation यहाँ पे remove किया जाएगा, कोई बच्चा हो सकता है, अगर वो पढ़ाई में अच्छा है, तो उसको खेलना भी पसंद हो, या वो दोनों चीज़ों में अच्छा हो, या कोई खेलता अच्छा है, तो जरूरी नहीं है, वो पढ़ाई में बेकार हो, वो average भी हो सकता है, वो अच्छा भी हो सकता है, तो वो जो gap है, वो separation है, वो हटाया जाएगा, then students to learn coding from class 6th, देखिए, coding अब बच्चे को 6th क्लास से सिखाई जाएगे, ये definitely बच्चों को आगे व्यवसाइप आने में help करेगी, very important point, so ये कुछ changes हैं जो school education में आएंगे, new education policy 2020 से, now modifying higher education, देखिए, इसको बताने से पहले मैं एक चीज़ आपको clear कर दूँ, ये अभी national education policy आ गई है, देखिए, first में को इसको study प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने भी किया था, तब भी इसके बारे में कुछ चर्चा होई थी, news में था ये, अब ये लागू हो गया है, लेकिन प्रॉपरली इसको school colleges में implement होने में कुछ couple of months लग सकते हैं, या maybe new session से start करें, तो अभी करोना की वज़े से, देखिए, हर चीज़ लेट हो रही है, तो ये भी लेट ही हुआ है, वरना और पहले भी आ जाता, तो it is very important thing जो आई है, Wednesday 29th July को ये replace हो गया है, 1986 National Policy Education थी, मतलब 34 years के बाद ये change हुआ है, तो ये history create हुई है, as a teacher हम सब को भी बहुत कुछ देखने को मिलेगा, students को as a students बहुत कुछ face करना होगा, face in the sense positive thing, so ये सब उनी के लिए है, तो बहुत अच्छा एक history create हुई है यहाँ पे, तो इंडिया को global knowledge super power बनाने के लिए, so it is, इसका aim ही ये है कि इंडिया को global knowledge super power बना सके, this is NEP 2020, now ये वाला point discuss कर लेते हैं, modifying higher education, अब 50% of gross enrollment ratio by 2035, holistic and multidisciplinary education, flexible of subjects, तो जैसा कि हमने discuss किया, बच्चे बिलकुल अब देखिए उन पे depend करेगा कि वो कौन से subjects लेना चाहते हैं, वो चाहें, तो किसी, देखिए अगर बच्चा physics पढ़ना चाता है, तो physics के साथ और उसको sanskrit भी पढ़नी है, तो वो subject ले पाएगा, ये सिर्फ अब उस पे depend करेगा, कोई से भी subject ले पाएगा, बच्चा flexible है to choose the subjects, MPHL not required for PhD, MPHL अब देखिए discontinued हो गई है, then single regulatory for higher education excluding legal and medical, higher education में भी बोख़वट changes आए हैं, अब देखिए आपका जो college का course होगा, वो भी B.Ed में भी, even teaching courses में भी, इस पे अलग से देखिए और information आजाए एक बार, properly NPE 2020, तो उसके बाद वो वीडियो जरूर बनाएंगे, for the proper information की कोई गलत information आप तक ना पहुचे, detail में पहुचे और बिल्कुल सही knowledge पहुचे, now एक बार ये read कर लेते हैं, new education policy was launched on Friday, July 29th, replaced a 34-year-old national policy of education framed in 1986 with the new education policy of 2020, Earlier in the afternoon, the Union Cabinet approved the policy that aims to overhaul the country's education system, Union Ministers for Information and Broadcasting, Prakash Javedgar and Human Resource Development and Ramesh Pokhryal Nishankh made the announcement on the NEP 2020, Earlier on May 1, Prime Minister Narendra Modi has reviewed the NEP 2020, for which draft was prepared by a panel of experts LED by former Indian Space Research Organization Chief K Kasturi Rangan. The NEP 2020 aims at making India a global knowledge superpower, very fantastic. The new academic session will begin in September-October, the delay is due to pandemic attack of coronavirus disease, COVID-19 outbreak and the government aims to introduce the policy before the session kicks in. तो September-October से जो new session स्टार्ट होना है, जो कि जनरली आपरिल में स्टार्ट हो जाता है, बड़ ड्यू टू करोना वाइरस इस साल नहीं हो पाया, तो वो अब new session में September-October जब से भी new session स्टार्ट होगा, मैंने जैसा कि बोला couple of months में ये बिलकुल आपको देखने को schools में, colleges में मिल जाएगा. साथ में एक चीज़ में आपको और बता दूँ, जैसा कि देखिए जो हमारा education department था, वो आता था ministry of human resource के अंदर, HRD ministry के अंदर, तो अब उसका नाम बदल क्या है, उसका नाम ministry of education होगा अब क्यों, और वो properly handle करेगी education को, देखिए, पहले education जो थी, वो under the perfume of HRD ministry थी, and it is very important क्योंकि और देशों में भी हम देखेंगे, तो properly education ministry होती है, and ये बहुत अच्छी चीज़ की गई है, NEP is fantastic, बहुत सारी अच्छी चीज़े देखने को मिलेंगी हमारे education pattern में, overall चाहे वो school की बात की जाए, starting from the first class of the school, from the very early school, and till the end of the school, बहुत सारी चीज़े चीज़े होई है, and in the college also, from the starting of your bachelor's degree, to any of the, even for the PhD also, so there are number of changes that had been done by the NPE 2020, अगर अभी आपके मन में कोई doubt हो related to NPE 2020, just let me know in the comment box, thank you for watching,